तो बहुत बहुत स्वागत है जोरदार तरीके से मेरे सभी AFCAT aspirant का। लास्ट 50 डेज बिल्कुल समय आ चुका है AFCAT के एग्जैक्ट एग्जाम डेडलाइन का। I think 30 दिसंबर तक आपने फॉर्म फिल कर लिया है और बिल्कुल ये लास्ट मोमेंट चल रहा है जब आपको बहुत ही फोकस तरीके से अपने प्रिपरेशन पे लगना है। टेक्निकली अगर हम AFCAT जैसे एग्जाम की बात करते हैं तो कितनी ज़बरदस्त वैकेंसी होती है। अगर हर साल क्रमशः देखें तो साल में दो बार, पहला आपके पास फैब में अपॉर्चुनिटी है, दूसरा आपके पास अगस्त में, दो बार back to back around 700 vacancy केवल एयरफोर्स के लिए आती है। डिमांड में भी सिंपल एक्सपेक्टेशन, एक सिंपल रिटन एग्जामिनेशन की, और उसके बाद फाइनली आपको एसएसबी का प्रोसीजर जहां आपकी एक पर्सनैलिटी को टेस्ट किया जाता है। रिटन में एक्सपेक्टेशन एक बेहतर स्कोर की होती क्योंकि मेरिट हाई जाती है, कट ऑफ हाई जाता है, और एसएसबी तो सिंपली आपकी पर्सनैलिटी का टेस्ट है और दोनों के आधार पे आप Indian air force technical, flying और ग्राउंड ड्यूटी ब्रांचेस का नॉन टेक्निकल कैटेगरी में ज्वाइन करने की अपॉर्चुनिटी पाते हैं। इतनी बड़ी और इतनी ज़्यादा मात्रा में केवल Indian Air Force के लिए वैकेंसी ग्रेजुएशन लेवल में one of the most important entry के तौर पे है। बट कहीं ना कहीं बहुत दुख होता है कि ग्रेजुएशन लेवल पे इतनी अवेयरनेस नहीं है कि आप इस एंट्री के लिए बढ़ चढ़ के अप्लाई करें। कोई यूपीएससी का एग्जामिनेशन नहीं है ये, ना इतने बड़े बड़े क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एक जेन्युइन और सटीक प्रिपरेशन है जो कि आपको उस लेवल पे करके इस एग्जाम को क्रैक करना होता है। और finally SSB is all about your personality test, अपनी पर्सनैलिटी को सही ढंग से प्रूव करना होता है। बट उसके बावजूद कहीं ना कहीं अवेयरनेस की कमी होने से और कहीं ना कहीं एग्जैक्टली सही गाइडेंस ना मिलने की वजह से आप अपने परफॉर्मेंस को अच्छा नहीं कर पाते हैं। मैं बड़े गर्व से कहना चाहूँगा देश के जितने भी AFCAT aspirant हैं, बिल्कुल भटकाव बंद करिए, आप Major Kalshi Classes के प्लेटफॉर्म से जुड़िए। ऑनलाइन भी जुड़ सकते हैं, ऑफलाइन भी जुड़ सकते हैं। दोनों ही प्लेटफॉर्म पे आपको one of the best team, अनुभवी टीम के साथ हम बेस्ट गाइडेंस देंगे, एग्जैक्ट उन क्वेश्चंस को अप्रोच कराएंगे, उस कॉन्सेप्ट पे काम करेंगे जो आपके एग्जाम में आपके लिए मददगार होंगे। तो फिर आप इंतजार किस बात का कर रहे हैं? बिल्कुल जुड़िए MKC के हर प्लेटफॉर्म से, हमारे ऑफिशियल नंबर पे कॉल करके और जुड़ करके इस बार AFCAT crack करने का सपना पूरा करिए। और एग्जैक्टली हमारा मिशन है 200 plus at least in the written examination. और शायद उसी बात को मद्देनजर रखते हुए आज हम आपके सामने कंप्लीट 50 डेज strategy लेके हाजिर हैं। आखिर 50 दिन जो बचे हुए हैं AFCAT 1 2024 के एग्जाम में, आखिर उनमें 50 दिन में क्या strategy, क्या रणनीति आपको बनाना है जिससे आप एक बेहतर स्कोर ला पाएँ। AFCAT exam की जब हम बात करें, अगर रिटन टेस्ट हम ध्यान से देखें, सिंपली आपके सामने 100 क्वेश्चंस होते हैं, हर क्वेश्चन 3 मार्क्स का होता है। ऑनलाइन मोड CBT format पे आपका रिटन एग्जाम है, 2 घंटे का paper, 120 minute, 100 question, negative marking आपकी 1 है। That mean आपका सीधा सीधा हर क्वेश्चन 3 मार्क्स का है और नेगेटिव मार्किंग 1/3 की है। That mean 1 marks आपके डिडक्ट हो जाते हैं। तो बहुत सावधानी और बहुत ही सेंसिबली इसमें अप्रोच करना होता है कि जो करना होता है सही करना होता है, वरना नहीं करना होता है। और अप टू 70 तक क्वेश्चन अप्रोच करने के लिए एक बहुत अच्छी strategy चाहिए इन 100 क्वेश्चंस में कि आखिर सर अर्थमेटिक पार्ट में हमें क्या-क्या कवर करना है, जिससे कि सर जो आप 70 का आंकड़ा, ये सच है कि आप 100% नहीं कर सकते क्योंकि उतना टाइम नहीं है और क्वेश्चंस का लेवल भी है। तो आखिर 70 में अर्थमेटिक के सर कौन-कौन से टॉपिक का क्या महत्व है, क्या रोल है, किस तरह के कॉन्सेप्ट पे काम कर लें, किन तरह के क्वेश्चंस अप्रोच कर लें जिससे हमारी स्पीड एंड परफॉर्मेंस बढ़ सके AFCAT exam के दृष्टिकोण से। इंग्लिश में किन टॉपिक्स पे काम करें सर, रीजनिंग में किन टॉपिक्स पे काम करें सर और जीके में, और स्पेशली इन टॉपिक्स पे काम करने में दो ही चीज़ें महत्वपूर्ण है। सबसे पहली चीज़ कि आपको उन टॉपिक के कॉन्सेप्ट पे काम करना है और सेकंड AFCAT ओरिएंटेड जो क्वेश्चंस हैं उनको अप्रोच करना बहुत ज़रूरी है। और साथ ही साथ मैं ऐड करना चाहता हूं कि लगातार मॉक आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा टू अंडरस्टैंड कि एग्जैक्टली आप कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। और मैं बड़े गर्व से कहना चाहता हूं कि जहां हम क्लासेस की बात करते हैं उतना ही बेहतरीन हम आपको AFCAT के स्पेशल मटेरियल्स भी इशू करते हैं जो कि MKC पब्लिकेशन के प्लेटफॉर्म से मिलते हैं। और मटेरियल्स के दम पे आप एग्जैक्टली उन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर पाएंगे जो आपके एग्जाम में मददगार है। और AFCAT के लिए जो मॉक है आप बिल्कुल MKC लर्निंग ऐप से जुड़ करके जैसा मॉक प्रैक्टिस करके भी खुद को कॉन्फिडेंट कर सकते हैं। तो एग्जैक्टली इसमें एक बेहतर स्कोर के लिए आपके लिए इस समय ज़्यादा से ज़्यादा practice question and mock approach जरूरी है जो आपको MKC प्लेटफॉर्म से ईजिली मिल जाएगा। ठीक है, अब आते हैं एयरफोर्स सिलेक्शन बोर्ड। जैसे रिटर्न आपका क्लियर होता है तो आपका एसएसबी प्रोसीजर डन किया जाएगा, फिर आपकी मेडिकल प्रक्रिया होगी, फाइनल मेरिट आ जाएगी और फिर आपको एग्जैक्टली ज्वाइन करने का अवसर मिल जाएगा। पेपर में जैसे बात करें तो जनरल अवेयरनेस है, वर्बल एबिलिटी है, इंग्लिश और न्यूमेरिकल एबिलिटी और reasoning and military aptitude test के क्वेश्चन होते हैं। तो बहुत ज़रूरी होता है कि ये जो लेवल आप टॉपिक्स हैं इनमें किस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं। अब मुख्यतः अगर समझें तो नोटिफिकेशन याद है आपको थर्टी दिसंबर तक आपने अभी फॉर्म फिल किया, सोलह सत्रह अठारह फरवरी को आपको एग्जाम है, एडमिट कार्ड आपका अराउंड वही लास्ट जनवरी या फर्स्ट वीक आप फरवरी में आपके एडमिट कार्ड इशू हो जाएंगे और उसके आधार पे आपका सेंटर डिसाइड हो जाएगा जहां आपको जाके टेस्ट देना है। अब आ जाते हैं मेन पॉइंट पे कि फर्स्ट फोर्टी, ये जो पचास दिन है इसमें first forty days study plan में आपको न्यूमेरिकल एबिलिटी में कौन कौन से टॉपिक है जिन पे ध्यान देना है। आपको परसेंटेज पे बहुत अच्छा काम करना होगा, कॉन्सेप्ट पे और AFCAT ओरिएंटेड क्वेश्चंस पे भी, रेशियो एंड प्रोपोर्शन पे भी, एवरेज पे, profit and loss and discount, time speed and distance, LCM HCM हो गया आपका, एलसीएम एचसीएफ हो गया आपका, मेंसुरेशन, मिक्सचर एंड एलिगेशंस हो गए और आपके प्रोबेबिलिटी हो गए, simple interest and compound interest. ये बेसिकली जो न्यूमेरिकल एबिलिटी अर्थमेटिक वाला पार्ट है ये है। और बहुत ज़रूरी है कि आपने AFCAT ओरिएंटेड क्वेश्चंस जो इस पर पूछे जाते हैं, जो बनते हैं, उनको अप्रोच करना बहुत ज़रूरी है। और जब तक वो नहीं करेंगे आप कॉन्फिडेंट नहीं होंगे। इसलिए मैंने AFCAT स्पेशल मटेरियल की भी बात की आपसे यहाँ पर। इंग्लिश में obviously parts of speech, parts of sentence, noun, pronoun, adjective, verb, argument, time tense हो गया, एडजेक्टिव्स एंड एडवर्ब हो गया, पैराजम्बल्स हो गया, reading comprehension parts, synonym antonym and cloze test, filling the blanks. Basically English तो ओवरऑल सारी ही मैं काउंट कर ले रहा हूँ यहाँ पे। तो जो सेवेंटी परसेंट का हमारा आंकड़ा है, सेवेंटी टू एटी परसेंट, अगर आप देखेंगे कैलकुलेट करके तो क्वेश्चंस यहीं से बन रहे हैं। तो अगले चालीस दिन में मुझे लगता है इनको बिल्कुल मगअप करके अच्छे ढंग से इन पे काम कर लें। वहीं रीजनिंग की बात करें और मिलिट्री एप्टीट्यूड को, तो सिंपली इसमें यही कहना चाहेंगे कि एनालॉजी एंड क्लासिफिकेशन है, कोडिंग डिकोडिंग है, पजल है, वेन डायग्राम है, mirror image, water image, figure matrix, paper folding, blood relation, series completion and completion of incomplete pattern. ये टॉपिक है रीजनिंग एंड मिलिट्री एप्टीट्यूड के जो आपको एग्जैक्टली इसमें कवर करने होंगे। साथ ही साथ जीके की बात करें तो हिस्ट्री, जीके के दृष्टिकोण से ज्योग्राफी, पॉलिटी वास्ट तो बहुत है, बट आपको समझना साइंस, स्टैटिक जीके वन टू थ्री और साथ ही साथ करंट अफेयर वन टू थ्री कैटेगरी में आपको। वहीं अगर करंट अफेयर की बात करें तो इसको भी तीन हिस्सों में बांटा है कि एटलीस्ट आपके सिक्स मंथ, दो दो महीने को बांट लो, सिक्स मंथ तक का आप सेगमेंट जो है इसमें भी कवर कर लो। तो ये बेसिक टॉपिक हैं जो मुझे लगता है बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करते हैं और इसके लिए लगातार हम आपके लिए मेहनत भी करेंगे, डोंट वरी। पाँच जनवरी के बाद आपको जो हमारा स्पेशल चैनल है M K C N D A C D S AFCAT का, उस चैनल पे स्पेशली हम आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा मॉक ले आएंगे और मैराथन क्लासेस लाएंगे जिससे हम आपको टू द पॉइंट आपके एग्जाम ओरिएंटेड आप पे काम कर सकें। बाकी आप लर्निंग ऐप एंड क्लासेस से जुड़ के तो बेस्ट गाइडेंस ले ही सकते हैं। और रही बात बाकी लास्ट टेन डेज़ की, तो मैं एक ही बात कहता हूँ, जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप मॉक दे सकते हैं उतना आपके लिए बेनिफिशियल है। हाँ, मॉक देने के लिए अभी थोड़ा सा पढ़ना ज़रूरी है, क्योंकि कॉन्सेप्ट पे भी काम करना उतना ही ज़रूरी है, क्वेश्चंस पे भी। तो उसके बाद लगातार मॉक दीजिए, कम से कम एक दिन में आप दो मॉक का अपना टारगेट रखिए। अगर पंद्रह से बीस मॉक देते हैं तो एग्जैक्टली यू रियलाइज कि आप रियली कहाँ स्टैंड कर रहे हैं, कहाँ आप कॉन्सेप्ट में कमी है, फिर उस पर काम करके फाइनली आप बेहतर रिजल्ट ला सकते हैं। फिर इंतजार क्यों, अगर AFCAT 1 2024 आपका सपना है और AFCAT 2 भी 2024 आप हिट करना चाह रहे हैं तो बिल्कुल Major Kalshi Classes आपका स्वागत करता है। ज़बरदस्त ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों ही प्लेटफॉर्म पर हम एक्टिवेटेड हैं और हमारी बुक्स आपको बहुत मदद करेंगी। बहुत सच्चाई के साथ हम AFCAT पे काम करते हैं और मुझे लगता है कि इतनी ह्यूज वैकेंसी Indian Air Force में इसके अलावा और कहीं है नहीं एग्जैक्टली। तो इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी को थोड़ा सा आपको अटेंटिव होना है, अलर्ट होना है। Indian Air Force आपका इंतजार कर रही है and I really want to feel that pride and honour. तो welcome for the AFCAT preparation at MKC, will be really fulfil your dream जो आपने Indian Air Force ज्वाइन करने का देख रखा। तो फिर इंतजार क्यों, आप कॉल करिए हमारे ऑफिशियल नंबर पर, जुड़िए और एग्जैक्टली मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि अभी तक कैसी तैयारी चल रही है और किस तरह की मदद आप MKC से चाहते हैं, इस बात को भी जरूर मेंशन करें। Thank you so much, wish you all good luck. जय हिंद, जय भारत।